मैम, मेरे अब्बू अम्मी मेरे को शादी के लिए बहुत फोर्स कर रहे हैं, जबकि मेरी उम्र अभी सोलह साल ही है और मैं अभी पढ़ना चाहती हूँ। प्लीज़ मैम हेल्प कीजिए। देखिए, जब मैं इस कमेंट को पढ़ी ना, तो उसी समय इन द मोमेंट इस कमेंट का रिप्लाई कमेंट में ही लिख कर देना मुझे अच्छा नहीं लगा। मैं सोची कि इस पर वीडियो बना देती हूँ मैं, लेकिन फिर वो भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, अनकंफर्टेबल फील हो रहा था कि अगर मैं वीडियो बनाऊंगी तो सभी लोग कहेंगे कि ये muskaan mam क्या करने लगी, एक लड़की के सपोर्ट में सपोर्ट करते हुए ढेर सारी बातें कहने लगी। तो मैं सोची कि वीडियो चलो नहीं बनाते हैं, लेकिन जब मैं वीडियो नहीं बनाने के लिए सोच रही थी तो और भी ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील हो रहा था, क्योंकि ये लड़की मुझे एक अच्छा शिक्षक मानते हुए बड़ी उम्मीद के साथ हमारे वीडियो पर कमेंट की है और हमसे हेल्प मांग रही है। तो यहाँ पर हमारा फ़र्ज़ बनता है, कर्तव्य बनता है कि मैं इस लड़की की हेल्प करूँ। हो सकता है कि हमारी बातों को सुनकर इस लड़की के माता-पिता प्रेरित हो जाए और इस लड़की को पढ़ने लिखने का मौका मिल जाए, अपने ज़िंदगी में कुछ करने का मौका मिल जाए, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का मौका मिल जाए। और यहाँ तक कि ज़रूरी नहीं है कि ये प्रॉब्लम सिर्फ इसी लड़की के साथ हो, इस तरह की बहुत सारी लड़कियाँ होंगी जो कि इस तरह के प्रॉब्लम को फेस कर रही होंगी और वो किसी से बता नहीं रही हैं, तो उन सभी लड़कियों का एक तरह से हेल्प हो जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले और जो भी बातें मैं बताना चाहती हूँ उन बातों को कहने से पहले मैं उन सभी पेरेंट्स, उन सभी माता-पिता, उन सभी गार्जियन से कहना चाहती हूँ कि वो गार्जियन हमारी बातों को बुरा नहीं मानेंगे जो गार्जियन अच्छे हैं, जो अपने बेटे और बेटियों को अच्छे ढंग से पढ़ा रहे हैं, चाहे घर पर रखकर पढ़ा रहे हों या फिर बाहर कहीं दूसरे जगह भेज कर पढ़ा रहे हों। मतलब जो गार्जियन अपने बेटे और बेटियों को पढ़ा रहे हैं वो अच्छे हैं। इस पूरे वर्ल्ड में देखिए, पूरी दुनिया में अभी का जो माहौल चल रहा है, अभी का जो सिचुएशन, अभी का जनरेशन, अभी का जो सिचुएशन चल रहा है, इसमें कोई ऐसा नहीं है जो कि अपने बेटे और बेटियों को ना पढ़ाए। अभी के इस सिचुएशन में कोई भी, कोई भी पेरेंट्स, कोई भी माता-पिता अपने बेटे और बेटियों को पढ़ाने से चूक नहीं रहा है। यहाँ तक कि वो अपना घर और ज़मीन तक बेच दे रहा है पढ़ाने के लिए। लेकिन ऐसे गार्जियन जो कि अपने बेटे और बेटियों को पढ़ाने के बजाय, और ख़ास तौर से बेटियों को, बेटियों को पढ़ाने के बजाय अंडर एज में शादी करने के लिए प्रेशर बना रहे हैं, इससे मैं थोड़ा दुखी हुई जब मैं इस कमेंट को पढ़ी। बताइए, इस लड़की की उम्र अभी सोलह साल है और अभी लिखी है ये कि अभी पढ़ना चाहती है, फिर भी इसके माता-पिता क्या कर रहे हैं, फोर्स कर रहे हैं शादी के लिए। तो मैं उन सभी माता-पिता, सभी गार्जियन से कहना चाहती हूँ, तहे दिल से कहना चाहती हूँ, नम्र निवेदन करती हूँ कि प्लीज़ अगर आप हमारी बात को सुन रहे हैं और समझ रहे हैं तो प्लीज़ कृपया करके आप अपनी बेटी पर शादी करने के लिए प्रेशर मत बनाइए, क्योंकि अंडर एज चाहे लड़का हो या फिर लड़की हो, उसको शादी करने के लिए प्रेशर देना मानसिक संतुलन खराब करने के साथ-साथ आप उसके मूल अधिकार के साथ भी खेल रहे हैं। और हमारे भारत का जो संविधान है वो भी ये कहता है कि हर व्यक्ति का अपना एक फंडामेंटल राइट है, मूल अधिकार है, और हर देश के नागरिकों को अपना फंडामेंटल राइट पता होना चाहिए। वैसे मैं आप लोगों को ये फंडामेंटल राइट वगैरह नहीं बता, उतना डीपली मैं नहीं जाऊंगी, बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि हर व्यक्ति स्वतंत्र है, सभी को अपनी अपनी स्वतंत्रता है, ठीक है। और इस स्वतंत्रता के साथ एक उमंग है, कुछ करने की जिज्ञासा है। आपकी बेटी अगर कुछ करना चाहती है, पढ़ना चाहती है, लाइफ में कुछ बनना चाहती है, तो आप अपनी बेटी की इस उमंग को और पढ़ने की जिज्ञासा को मत तोड़िए, उसे पढ़ने दीजिए। अगर वो पढ़ना चाहती है तो पढ़ने दीजिए, कुछ बनना चाहती है लाइफ में तो लाइफ में कुछ बनने दीजिए। आप उन्हें हेल्प कीजिए, सपोर्ट कीजिए। इस दुनिया में बहुत बड़े बड़े लेवल के एग्ज़ाम हो रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो रहे हैं, यूपीएससी हो गया, बीपीएससी स्टेट लेवल का एग्ज़ाम हो गया, जेई हो गया, ठीक है, नीट वगैरह हो गया, बड़े बड़े लेवल के एग्ज़ाम हो रहे हैं जिसमें ज़्यादातर लड़कियां ही अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं, ज़्यादातर लड़कियां ही टॉप कर रही हैं। और मुझे लगता है कि आने वाले समय में भारत की गौरव लड़कियां ही कहलाएंगी। मुझे पता है कि अभी आप लोग क्या सोच रहे होंगे, अभी आप लोग यही सोच रहे होंगे और आप लोग यही कहेंगे कि मैम आपने तो ये कह दिया, लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसे सिचुएशन आते हैं, कभी-कभी कुछ ऐसे कंडीशन आते हैं जहाँ पर लड़कियों की शादी करना मजबूरी बन जाती है। तो देखिए यहाँ पर मैं कहना चाहती हूँ कि दो कंडीशन ऐसी होती है ना जहाँ पर लड़कियों की शादी करना मजबूरी बन जाती है। पहली कंडीशन बॉडी यानी कि शरीर को देखते हुए। आप लोग जानते हैं बॉडी तीन तरह की होती है, एक एथलीट बॉडी, दूसरा है स्लिम बॉडी और तीसरा है हैवी बॉडी। तो एथलीट और स्लिम बॉडी वालों के साथ तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिनका बॉडी हैवी होता है, हैवी बॉडी वालों के साथ दिक्कत हो जाती है, क्योंकि कम उम्र में ही उनका हैवी बॉडी हो जाता है, तो माता पिता देखकर सोचने लगते हैं कि अब इसकी शादी कर देनी चाहिए, ठीक है ना। तो पहला कंडीशन तो ये होता है। और जो दूसरा कंडीशन होता है ना, वो ये होता है कि ज़माने के लिहाज से और ख़राब माहौल को देखते हुए माता-पिता ख़ास तौर से अपनी बेटी की शादी जल्दी करने के बारे में सोचने लगते हैं। हालांकि ज़रूरी नहीं है कि हर जगह माहौल ख़राब ही हो, लेकिन फिर भी ज़माने के लिहाज से जो माता-पिता होते हैं ना, वो अपनी बेटी की शादी जल्दी करने के बारे में सोचने लगते हैं। तो ये दो कंडीशन होता है और इन्हीं दोनों कंडीशन को देखकर ही जो माता-पिता होते हैं वो कंडीशनली और मेंटली वीक पड़ जाते हैं और अपने डिसीज़न को सही डिसीज़न समझने लगते हैं और अपनी बेटी की शादी कर देते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर आप सभी पेरेंट्स से, सभी माता-पिता और सभी गार्जियन बंधु से ये कहना चाहती हूँ कि आप यहाँ पर ठहरिए, रुकिए, ज़रा सोचिए। आपकी बेटी की अभी उम्र नहीं हुई है, वो अभी अंडर एज में है, अठारह साल की उम्र नहीं है उसकी। आप उसकी शादी अंडर एज में कर रहे हैं और कहीं ना कहीं से आप अपनी बेटी के फ्यूचर के साथ खेल रहे हैं। सोचिए, जो संविधान और कानून ये जो नियम बनाया है ना, जो नियम है कि लड़की की उम्र कम से कम अठारह साल से ज़्यादा होनी चाहिए तभी उसकी शादी होगी, तो ये जो नियम बना है ये कुछ सोच समझ कर ही ना बनाया गया होगा।
अब इसको कंडीशनली मैं और भी डीपली जाकर एक्सप्लेन नहीं करना चाहूँगी because I am not a teacher of biology, मैं बायोलॉजी की टीचर नहीं हूँ, लेकिन बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि खेलने कूदने की उम्र में, पढ़ने लिखने की उम्र में आप अपनी बेटी की शादी करके कहीं ना कहीं आप फिज़िकली अपने बेटी की फ्यूचर को ख़राब कर रहे हैं। आगे चलकर उसको फ्यूचर में फिज़िकली प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो अंडर एज शादी करना ये सिर्फ कानूनन गलत नहीं है, आप अपनी बेटी के लाइफ को, फ्यूचर को फिज़िकली ख़राब कर रहे हैं, फिज़िकली कैरियर के साथ खेल रहे हैं। तो अंत में मैं सभी लड़कियों की भावनाओं को समझते हुए अंततः मैं सभी गार्जियन बंधु से और सभी माता-पिता से यही कहना चाहूँगी कि आप अपनी बेटी के भविष्य को देखते हुए, क्योंकि आपकी बेटी के अंदर एक उमंग है, पढ़ने का जज्बा है, जुनून है, एक्साइटमेंट है, तो आप अपनी बेटी के इस एक्साइटमेंट को, इस पढ़ने की जो पढ़ाई की जो जज्बा है ना, पढ़ाई का जो जुनून है, जो जिज्ञासा है, जो एक्साइटमेंट है, इसको मत तोड़िए। आप अपनी बेटी को पढ़ने दीजिए और जितना हो सके आगे बढ़ने दीजिए, लाइफ में कुछ बनने दीजिए, ताकि आपका भी नाम रोशन हो और आपके गांव का भी नाम रोशन हो। और हाँ, कुछ पेरेंट्स ऐसे भी होते हैं जो ये भी सोचते हैं कि हम अपनी बेटी को नहीं पढ़ाएंगे। मतलब अभी के ज़माने में तो ऐसे ख्यालात के लोग नहीं हैं, ऐसे ख्यालात के पेरेंट्स नहीं हैं, लेकिन फिर भी फिर भी कहीं कहीं देखने को मिल जाता है। तो कुछ पेरेंट्स सोचते हैं, कुछ गार्जियन सोचते हैं कि हमारी बेटी तो नहीं पढ़ेगी, हम अपनी बेटी को नहीं पढ़ाएंगे। तो मैं उनसे ये कहना चाहती हूँ कि ठीक है, आप अपनी बेटी को नहीं पढ़ाना चाहते हैं, मत पढ़ाइए, लेकिन अंडर एज शादी मत कीजिए, क्योंकि शादी करके फिर भी आप अपनी बेटी के भविष्य को ख़राब कर रहे हैं फिजिकली, ठीक है ना। और आखिर में मैं उन सभी लड़कियों से भी कहना चाहती हूँ कि आपके जो पेरेंट्स हैं आप पर प्रेशर बना रहे हैं शादी करने की, मैं नहीं जानती कि आपके पेरेंट्स पढ़े लिखे हैं या फिर नहीं पढ़े लिखे हैं, ये मैं नहीं जानती, लेकिन मैं आप सभी लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि आप तो खुद पढ़ी लिखी हैं ना, आप अपने माता-पिता को समझाइए। आप खुद फंडामेंटल राइट के बारे में पढ़ी होंगी, आप खुद समझती हैं और पढ़ी लिखी हैं, तो आप अपने माता-पिता को समझाइए कि अंडर एज में शादी करना गलत है, ठीक है। फिर भी नहीं समझ रहे हैं तो आपके घर में जो दूसरे लोग हैं, आपसे बड़े, आपके भैया हो गए, आपकी बड़ी बहन हो गई, या फिर जिस पर आप लोगों का सबसे ज़्यादा भरोसा है कि हाँ ये हमारी मदद करेगा, ये हमारी भावनाओं को समझेगा, जिससे आप अपनी बात को शेयर करती हैं, तो उनसे जाकर अपनी बात को शेयर कीजिए, बोलिए और हेल्प लीजिए और किसी तरीके से अपने माता-पिता को समझाने की कोशिश कीजिए। और उसके बावजूद भी अगर आपके माता-पिता नहीं समझ रहे हैं, नहीं मान रहे हैं, तो आप यही ना चाहती थी कि मैं एक वीडियो बनाऊं, तो फाइनली देखिए वीडियो बन चुका है। आप इस वीडियो को ले जाकर अपने माता-पिता को दिखाइए। मुझे उम्मीद है और मुझे आशा है कि आपके माता-पिता ज़रूर इस बात को समझेंगे। तो फाइनली इस बात पर मुझे जितना बोलना चाहिए था अपने हिसाब से, अपने समझ के मुताबिक मैं बोली हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये प्रॉब्लम सिर्फ इस एक लड़की के साथ नहीं, बहुत सारी लड़कियों के साथ होती होंगी और वो किसी से बता नहीं पा रही होंगी, कह नहीं पा रही होंगी। और इस लड़की ने हमारे वीडियो पर बहुत ही उम्मीद के साथ कमेंट किया था और हेल्प मांगा था, और इस वजह से मुझे लगा कि ये वीडियो बनाना चाहिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और I hope आप लोगों को हमारी सारी बातें समझ में आई होंगी। और एंड में अंततः लास्ट में मैं यही एक बार और कहना चाहती हूँ कि अगर आप एक गार्जियन हैं, माता पिता हैं, तो आप अपनी बेटी को पढ़ने से मत रोकिए, अंडर एज में शादी करने के लिए प्रेशर मत बनाइए। आपकी बेटी अगर पढ़ लिख कर कुछ बनना चाहती है तो बेशक आप उसे पढ़ाइए। सोचिए पढ़ लिख कर सफल हो जाती है, कुछ बन जाती है, तो उससे आपका ही ना नाम रोशन होगा, पूरे भारत का नाम रोशन होगा, जिस गांव से से बिलोंग करती है उस गांव का नाम रोशन होगा। और अगर आप वो लड़की हैं जिसको प्रेशराइज़ किया जा रहा है, यानी कि आपके माता पिता शादी करने के लिए प्रेशर बना रहे हैं, तो फिर जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि आप अपने माता पिता को समझाइए। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आपकी पढ़ाई नहीं छूटनी चाहिए, पढ़ाई करते रहिए, पढ़ाई कंटिन्यूअस होते रहना चाहिए, ठीक है। पढ़ाई करते रहिए और अपने माता पिता को समझाइए। नहीं समझ पा रहे हैं अंततः तो फिर आप इस वीडियो को ले जाकर दिखाइए, जैसा कि मैं बना ही दी हूँ, इस वीडियो को ले जाकर दिखाइए और सुनाइए। मुझे आशा है कि आपकी बात को ज़रूर समझेंगे। तो चलिए फाइनली इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हर घर में शेयर करें, हर लोगों के पास शेयर करें, ताकि हो सकता है कि वो गार्जियन, वो पेरेंट्स जो कि अभी विचार बना रहे हों कि हमारी बेटी सोलह साल की हो गई है तो इसकी शादी कर देनी चाहिए, वो अपने विचार को बदल दें, ठीक है ना। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मिलेंगे हम लोग अगले Sunday talk में। हो सकता है कि इससे भी कोई ख़तरनाक कमेंट देखने को मिल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, उस पर भी एक वीडियो बना करके अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।